मेरे प्यारे देश्वासियों नमस्कार कुरोना के खिलाब देश आज फिर एक बहुत बड़ी लड़ाई लड़ रहा है कुछ सब्ता पहले तक स्थित्या समली हुई थी और फिर एक कोरोना की दूसरी बेव तुफान बनकर आ गई जो पीड़ा आपने सही है जो पीड़ा आप सह रहे हैं उसका मुझे पूरा एसास है जिन लोगों ने बीते दिनों में अपनों को खोया है मैं सभी देश वास्चों के तरफ से उनके प्रती सम्वेदनाई व्यक्त करता हूँ परिवार के एक सदस्य के रूप में मैं आपके दुख में शामिल हूँ चुनावती बड़ी है लेकिन हमें मिलकर अपने संकल्प अपने होसले और तैयारी के साथ इसको पार करना है साथियों अपनी बात को विस्तार देने से पहले मैं देश के सभी डॉक्टरों मेडिकल स्टाप, पेरा मेडिकल स्टाप, हमारे सभी सभाई कर्मचारी भाई भेन, हमारे एंबुलेंस के ड्राइवर्स, हमारे सुरक्षाबल, पुलीस कर्मी, सभी की सराना करूंगा आपने कोरोना की पहली वेव में भी अपना जीवन दाव पर रगा कर लोगों को बचाया था आज आप फिर इस संकट में अपने परिवार, अपने सूख, अपनी चिंता छोड़कर दूसरों का जीवन बचाने में दिन रात जुटे हुए हैं साथियों हमारे सास्त्रों में कहा गया है ताज्यम न धैरियम, विदुरे अपिकाले अर्थात कठीन से कठीन समय में भी हमें धैरिय नहीं खोना चाहिए किसी भी परिस्तीती से निपटने के लिए हम सही निर्णय लें, सही दिशा में प्रहास करें तभी हम विजय हासिल कर सकते हैं इसी मंत्र को सामने रखकर आज देश दिन रात काम कर रहा है बीते कुछ दिनों में जो फैसले लिये गए हैं, जो कदम उठाए गए हैं, वो स्थिती को तेजी से सुधारेंगे इस बार कोरोना संकट में देश के अनेक हिस्से में ऑक्सिजन की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ी है इस विशे पर तेजी से और पूरी संवेदन सिल्टा के साथ काम किया जा रहा है केंद्र सरकार, राज्य सरकारे, प्राइबेट सेक्टर, सभी की पूरी कोशिश है कि हर जरुरत मन को ऑक्सिजन मिले आक्सिजन प्रोडक्शन और सप्लाई को बढ़ाने के लिए भी कई स्तरों पर उपाई किये जा रहे हैं राज्यों में नए ऑक्सिजन प्रांट्स हो, एक लाग नए सिलिंडर पहुंचाने हो अउद्यों की इकाईयों में इस्तिमाल हो रही ऑक्सिजन का मेडिकल इस्तिमाल हो, ऑक्सिजन रेल हो, हर प्रयास किया जा रहा है साथियों, इस बार जैसे ही कोरोना के केस बड़े, देश के फार्मा सेक्टर ने दवाईयों का उत्पादन और बढ़ा दिया है आज जन्वरी फर्वरी की तुलना में देश में कई गुना ज्यादा दवाईयों का प्रोडक्शन हो रहा है इसे अभी और तेज किया जा रहा है कल भी मेरी देश की फार्मा इंडिस्टरी के बड़े जो प्रमुक लोग हैं, उसके जो एक्षपर्ट लोग हैं उनसे बहुत लंबी चर्चा हुई है प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए हर तरीके से दवाई कंपनियां की मदद ली जा रही है हम सौगपाग्य साली हैं कि हमारे देश के पास इतना बड़ा मजबूत फार्मा सेक्टर है जो बहुत अच्छी और तेजी से दवाईया बनाता है इसके साथ ही अस्पतालों में बेड की संख्या को बढ़ाने का भी काम तेजी से चल रहा है कुछ शहरों में ज़्यादा डिमांड को देखते हुए विशेश और विशाल कोविर हॉस्पिटल बनाए जा रहे हैं साथियों पिछले वर्ष जब देश ने कोरोना के कुछ ही मरीज सामने आये थे उसी समय भारत में कोरोना वाइरस के खिलाब प्रभावी वैक्सिन्स के लिए काम शुरू कर दिया था हमारे वैज्यानिकों ने दीन रात एक करके बहुत कम समय में देश वाश्यों के लिए वैक्सिन्स विख्षित की हैं आज दुनिया की सबसे सस्ती वैक्सिन भारत में हैं भारत की कोल्ड चेन विवस्ता के अनुकुल वैक्सिन हमारे पास हैं इस प्रयास में हमारे प्राविट सेक्टर ने इनोवेशन और एंटरप्राइज की भावना का बहतरीन प्रद्रशन किया है वैक्सिन्स की एप्रूवल्स और रेगुलेटरी प्रोसेस को फास्ट्रेक पर रखने के साथ ही सभी scientific और regulatory मदद को बढ़ाया गया है यह एक team effort है जिसके कारण हमारा भारत दो made in India vaccine के साथ दुनिया का सबसे बड़ा टीका करण अभ्यान शुरू कर पाया टीका करण के पहले चरण से ही गती के साथ ही इस बात पर जोर दिया गया कि जादा से जादा छेत्रों तक जरूरत मन लोगों तक vaccine पहुँचे दुनिया में सबसे तेजी से भारत में पहले 10 करोड फिर 11 करोड और 12 करोड vaccine डोस दिये गये हैं आज करोणा से इस लड़ाई में हमें होसला मिलता है कि हमारे health care workers, frontline corona warriors और senior citizens के एक बड़े हिस्से को vaccine का लाब मिल चुका है साथियों कल ही vaccine को लेकर हुए एक और अहम फैसला भी हमने किया है एक मई के बाद से 18 वर्स की उपर के किसी भी व्यक्ति को वैक्सिनेट किया जा सकेगा अब भारत में जो vaccine बनेगी उसका आधा हिस्सा सीधे राज्यों और अस्पतालों को भी मिलेगा इस बीच गरीबों, बुजरगों, नीब्ले मद्यमबर के लोग, मद्यमबर के लोग 45 वर्स की आयू के उपर के व्यक्तियों के लिए केंद्र सरकार का जो vaccine कारेकम चल रहा है वो भी उतनी ही तेजी से जारी रहेगा पहले की तरह ही सरकारी अस्पतालों में मुप्त vaccine मिलती रहेगी जिसका फाइदा जैसा मैंने कहा हमारे गरी परिवार हो, हमारे मद्यमबर के परिवार हो हम सभी का प्रयास जीवन बचाने के लिए हैं और जीवन बचाने के लिए तो है ही प्रयास से भी यह है कि आर्थिक गतिविधियां और आजिवी का कम से कम प्रभावितों प्रयास का तरीका यही रखा जाए वैक्सिनेशन को अठारा वर्ष की आयू के उपर के लोगों के लिए ओपन करने से शहरों में जो हमारे वर्क फोर्स है उसे तेजी से वैक्सिन उपलब्द होगी राज्यों और केंद्र सरकारे के प्रयासों से स्रमीकों को भी तेजी से वैक्सिन मिले लगेगी मेरा राज्य प्रशासन से आग्रह है कि वो स्रमीकों का भरोसा जगाए रखे उनसे आग्रह करें कि वो जहां है वही रहे राज्यों द्वारा दिया गया ये भरोसा उनकी बहुत मदद करेगा कि वो जिस शहर में है वही पर अगले कुछ दिनों में वैक्सिन भी लगेगी और उनका काम भी बंद नहीं होगा साथियों पिछली बार जो परिस्थितियां थी वो अभी से काफी बिन्द थी तब हमारे पास इस वैस्विक महामारी से लड़ने के लिए कोरोना स्पेसिफिक मेडिकल इंफा सक्टर नहीं था आप याद करिए देश की क्या स्थिति थी कोरोना टेस्टिंग के लिए परियाप्त लैब नहीं पी-पी-ई का कोई प्रोड़क्शन नहीं हमारे पास इस बिमारी के ट्रिक्टमेंट के लिए कोई खास जानकारी भी नहीं लेकिन बहुत ही कम समय में हमने इन चीजों में सुधार किया आज हमारे डॉक्टरों ने कोरोना के इलाज की बहुत ही अच्छी एक्सपरटीज हासिल कर ली हैं वो जादा से जादा जीवन बचा रहे हैं आज हमारे पास बड़ी मात्रा में PPE कीट्स हैं लैप्स का बड़ा नेटवर्ग है और हम लोग टेस्टिंग की सुविधा को निरंतर बढ़ा रहे हैं साथियों देश ने कोरोना के खिलाब अब तक बहुत मजबूती से और बहुत धैरिय से लड़ाई लड़ी हैं इसका स्रे आप सभी को सभी देशवास्यों को ही जाता है अनुशाशन और धैरिय के साथ कोरोना से लड़ते हुए आप देश को यहां तक लाए हैं मुझे विश्वास है जन्भागीदारी की ताकत से हम कोरोना के इस तुफान को भी परास्त कर पाएंगे आज हम अपने चारों और देख रहे हैं कि कैसे कई लोग कई सामाजिक संस्ताएं जरूरत मंदों तक मदद पहुँचाने में दिन राद जुटे हैं दवाई पहुँचाना हो खाने या रहने की विवस्ता करनी हो लोग पूरे मनोयोग के साथ काम कर रहे हैं मैं इन सभी के सेवा भाव को आदर पुर्वक नमन करता हूं और देश्वास्यों से अपील करता हूं कि अधिक से अधिक मात्रा में इस संकट की घड़ी में देश्वासी आगे आएं और जरूरत मंदों तक मदद पहुँचाने समाज के पुर्शार्थ और सेवा के संकल्प से ही हम ये लड़ाई जीत पाएंगे मेरा युवास साथ्यों से अनुरोध है कि अपनी सोसाइटी में मोहले में एपार्टमेंट्स में छोटी-छोटी कमीटियां बना कर कोवीड अनुसासन पालन करवाने में मदद करें हम ऐसा करेंगे तो सरकारों को न कभी कंट्रेंड्मेंट जोन लगाने की जरूरण पड़ेगी न कर्भी लगाने की जरूरण पड़ेगी और लोगडाउन का तो सवाली नहीं उडता है आवस्ता ही नहीं पड़ेगी, स्वच्छता अभियान के समय, देश में जागरुकता फैलाने के लिए मेरे बाल मित्रों ने बहुत मदद की दी, छोटे छोटे बालक, पाँचवी, साथवी, आँचवी, दसवी में पड़ने वाले, उन्होंने घर के लोगों को समझाया था, मनाया था, उन्होंने बड़ों को भी स्वच्छता का संदेश दिया था, आज मैं फिर अपने बाल मित्रों से एक बात विशेश तौर पर कहना चाहता हूँ, मेरे बाल मित्र, गर में ऐसा माहूर बनाईए, कि बीना काम, बीना काराण, घर के लोग गर से बाहर न निकले, आपकी जीत बहुत बड़ा प्रणा मिला सकती है, प्रचार माध्यमों से भी मेरी प्रार्थना है, कि ऐसे संकट की घड़ी में, वो लोगों को सतर्क और जाग्रुक करने के लिए, जो प्रयास कर रहे हैं, उसे और बढ़ाएं, इसके साथ ही इसके लिए भी काम करें, कि डर का माहोर कम हो सके, लोग अफ़ा और ब्रह्म में न आएं, साथियों, आज की स्थिती में, हमें देश को लोग डाउन से बचाना है, मैं राज्यों से भी अनुरोद करूँगा, कि वो लोग डाउन को अंतिम विकल्प के रुप में ही इस्तेमाल करें, कि लोग डाउन से बचने की भरपूर कोशिश करनी है, और माइक्रो कंटेन्मेंट जोन पर ही ध्यान के इंद्रित करना है, हम अपनी अर्थववस्ता की सहथ भी सुधारेंगे, और देश वास्यों की सहथ का भी ध्यान रखेंगे, साथियों, आज नवरात्री का आखरी दीन है, कल राम नवमी है और मर्यादा पुरसोतम स्री राम का हम सभी को यही संदेश है, कि हम मर्यादाओं का पालन करें, कोरोना के इस संकटकाल में, कोरोना के बचले के जो भी उपाए है, कृपिया करके उनका पालन शत प्रतिशत करिए, दवाई भी, कड़ाई भी, इस मंत्र को कभी भी भूलना नहीं है, यह मंत्र जरूरी है, वैक्षिन के बाद भी जरूरी है, रमजान के पवित्र महने का भी आज सात्मा दीन है, रमजान हमें धैरिय, आत्मसयम और अनुशाचन की सीख देता है, कोरोना के खिलाप जंग जीतने के लिए अनुशाचन भी उसकी भी उतनी ही जरूरत है, जब जरिरू हो तभी बाहर निकले, कोवीड अनुशाचन का पूरा पालन करे, मेरा आप सभी से यही आग्रह हैं, मैं आपको फिर यह भरोसा देता हूँ, आपके इस साहस, धैरिय और अनुशाचन के साथ जूड़कर, आज जो परिस्तित्या हैं, उन्हें बदलने में देश कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगा, आप सभी स्वस्त रहें, आपका परिवार स्वस्त रहें, इसी कामना के साथ मैं अपनी बात समात्र करता हूँ, आपका बहुत बहुत धन्यवाद,